आज के इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि ऑफिशियल फेसबुक पोस्ट के बारे में, ओ ट्रैकर के बारे में, invitation template, support call, O connect offer and इसके अलावा क्रिप्टो पेमेंट के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम ऑफिशियल फेसबुक पोस्ट की बात करें तो यस्टरडे शाम को onpassive के ऑफिशियल सोशल मीडिया पेज पर AI Technology के रिगार्डिंग एक पोस्ट किया गया था। उम्मीद है कि आपने चेक किया होगा, लेकिन अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया तो उसको चेक कीजिए फ्रेंड्स। एआई के बारे में काफ़ी अच्छा पोस्ट किया गया है, जिसमें बताया गया है AI will contribute over 15 trillion dollar to the global economy by 2030। मतलब एआई 2030 तक ग्लोबल इकोनॉमी में 15 ट्रिलियन डॉलर से भी अधिक का योगदान देगा, कंट्रीब्यूट करेगा। आप यहां पर समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि यहां पर मिलियन की बात नहीं की जा रही है, यहां पर बिलियन की भी बात नहीं की जा रही है, यहां पर ट्रिलियन की बात की जा रही है, मतलब 15 ट्रिलियन डॉलर। तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि AI Technology किस तरीके से काम कर रही है और फ्यूचर में किस तरीके से काम करने वाली है, जिससे हमारा बिजनेस ग्रो करेगा, काफ़ी तेज़ी से ग्रो करने वाला है। साथ में यहाँ पर ग्लोबल इकोनॉमी को भी यहाँ पर मदद मिलने वाली है। और आप सभी जानते हैं कि onpassive में मल्टीपल प्रोडक्ट के रिगार्डिंग, टूल्स के रिगार्डिंग काम किया जा रहा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं ओ कनेक्ट है, ओ ट्रैकर है, ओ वेरीफाई, ओ डेस्क, ओ स्टाफ, या फिर और भी ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं, जिसके रिगार्डिंग ऑलरेडी काम किया जा रहा है। onpassive का मकसद आप सभी को पता है, कंप्लीट डिजिटल सॉल्यूशंस प्रोवाइड करना। मतलब ऑनलाइन इंडस्ट्री में जितने भी टूल्स यूज हो रहे हैं या फिर होने वाले हैं, उन सभी के रिगार्डिंग यहाँ पर काम किया जा रहा है। मतलब कंप्लीट डिजिटल सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने के रिगार्डिंग onpassive टीम लगातार काम कर रही है, जिससे हमारा बिजनेस काफ़ी तेज़ी से ग्रो करेगा। साथ में हमारे onpassive एफिलिएट्स को फाइनेंशियली हेल्प भी मिलेगी। आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स, ऐसा ने ऑलरेडी बताया हुआ है कि हमसे लीगली जितना पॉसिबल हो पाएगा उतना रेवेन्यू हम onpassive एफिलिएट्स में शेयर करेंगे। तो AI Technology की वजह से हमारा बिजनेस काफ़ी तेज़ी से ग्रो करने वाला है फ्रेंड्स। बात करें अगर हम ओ ट्रैकर की, तो इसके रिगार्डिंग कुछ लोगों का मैसेज आया है कि इकोसिस्टम मेनू बार में ओ ट्रैकर का आइकन दिखाई नहीं दे रहा, तो क्या इसके रिगार्डिंग कोई न्यूज़ आने वाली है? तो इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है फ्रेंड्स कि क्या रीज़न होता है, कभी कभी इसमें टाइम भी लग जाता है, तो इसके लिए हम सभी को वेट करना है। हो सकता है कुछ ही घंटों में ऑटोमेटिक मेनू बार में आपको ओ ट्रैकर का आइकन दिखाई दे, या फिर अगर कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगी तो वो हमें इकोसिस्टम में प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो हम सभी को वेट करना है, इकोसिस्टम के साथ बने रहना है। जो भी अपडेट होगी हम सभी को इकोसिस्टम में मिल जाएगी फ्रेंड्स। बात करें अगर हम इन्विटेशन टेम्पलेट्स की, तो यस्टरडे शाम को मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें एक कमेंट मुझे आया था कि सूरज जी, अगर हम किसी न्यू पर्सन को Invitation टेम्पलेट सेंड करते हैं और अगर वो बहत्तर घंटे के अंदर एक्सपायर हो जाता है और वो न्यू पर्सन एक्सेप्ट करके रजिस्ट्रेशन नहीं करता है, तो क्या हम सेम अल्टरनेट ईमेल एड्रेस को यूज़ करके अगेन हम Invitation टेम्पलेट सेंड कर सकते हैं? तो मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, यस बिल्कुल आप सेंड कर सकते हैं। अगर बहत्तर घंटे के अंदर वो एक्सपायर हो जाता है और वो न्यू पर्सन रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाता है, तो बहत्तर घंटे बीतने के बाद अगेन आप सेम अल्टरनेट ईमेल एड्रेस को यूज़ करके आप Invitation टेम्पलेट को सेंड कर सकते हैं और वो न्यू पर्सन Invitation को एक्सेप्ट करके इकोसिस्टम में बहुत ही आसानी से रजिस्ट्रेशन कर सकता है। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात करें अगर हम सपोर्ट कॉल की, तो सपोर्ट कॉल की रिगार्डिंग कुछ लोगों का मैसेज आया कि सूरज जी मुझे भी सपोर्ट की तरफ से कॉल आया, जबकि मैंने कोई भी टिकट रेज नहीं किया, मतलब किसी भी प्रॉब्लम की रिगार्डिंग कोई भी टिकट रेज नहीं किया, लेकिन मुझे भी यहाँ पर कॉल आया। तो हो सकता है फ्रेंड्स आपको कॉल आया हो, तो यहाँ पर आपको चिंतित होने की जरूरत नहीं है फ्रेंड्स। अगर आपको सपोर्ट की तरफ से कॉल आता है तो उनको सिंपली आप जवाब दे सकते हैं कि मैंने किसी भी प्रॉब्लम की रिगार्डिंग कोई भी टिकट रेज नहीं किया है, इतना बताकर आप यहाँ पर कंफर्मेशन दे सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। बात करें अगर हम ओ कनेक्ट ऑफर की, तो कुछ लोगों का मैसेज आया कि सूरज जी क्या ऑफर अभी भी अवेलेबल है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, यस बिल्कुल अभी भी ऑफर अवेलेबल है। अगर आपने ओ कनेक्ट को अभी तक परचेज नहीं किया है और आप परचेज करना चाहते हैं तो क्रिप्टो के थ्रू आप अभी भी ओ कनेक्ट को डिस्काउंटेड प्राइस में ओ कनेक्ट को परचेज कर सकते हैं। डिस्काउंटेड प्राइस के बारे में आप सभी जानते हैं कि एज ए फाउंडिंग मेंबर आपको 93 डॉलर पे करना है एंड नॉन फाउंडिंग मेंबर को 190 डॉलर पे करना है ओ कनेक्ट को परचेज करने के लिए, जिसकी वैलिडिटी थ्री मंथ की रहने वाली है। तो अगर आपने अभी तक ओकन को परचेज नहीं किया है तो आप अभी भी क्रिप्टो के थ्रू परचेज कर सकते हैं। ये ऑफर कब क्लोज हो जाएगा इसके बारे में कोई डेट एंड टाइम ऐसा ने नहीं दिया है। ये ऑफर कभी भी क्लोज हो सकता है। आप सभी जानते हैं कि ओ कनेक्ट का न्यू वर्जन यानी कि कमर्शियल वर्जन आने वाला है, तो न्यू वर्जन आने से पहले ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि ये ऑफ़र क्लोज हो जाएगा। तो इस ऑफ़र का आप यहाँ पे लाभ ले सकते हैं फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात करें अगर हम क्रिप्टो पेमेंट की, तो जो लोग क्रिप्टो के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, जिनको नॉलेज है वो लोग क्रिप्टो के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, लेकिन पेमेंट करते समय कुछ लोग अभी भी यहाँ पर गलतियाँ कर रहे हैं जिससे कि उनका अकाउंट एक्टिवेट नहीं होता है। तो जिनको नॉलेज है, जो लोग क्रिप्टो के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं फ्रेंड, तो यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। पहला, जो नेटवर्क है, नेटवर्क यानी कि किस नेटवर्क के थ्रू आप यहाँ पर पेमेंट करने वाले हैं। दूसरा, नेटवर्क फीस कितना है ये भी आपको ध्यान रखना है। तीसरा, मर्चेंट प्रोसेसिंग फीस यानी कि मर्चेंट को कितना यहाँ पे अमाउंट चाहिए, कितना फंड चाहिए आपके ओकन को परचेज करने के लिए, तो वो भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जब भी आप नेटवर्क चूज करें तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि उसी नेटवर्क के थ्रू आपको फंड को ट्रांसफ़र करना है। दूसरा, जो भी यहाँ पर मर्चेंट प्रोसेसिंग फीस है, जो भी आपको यहाँ पर पेज पर दिखाई देता है कि इतना आपको पे करना है, तो same amount same amount merchant को रिसीव होना चाहिए। उससे ज़्यादा भी आप यहाँ पर सेंड कर सकते हैं, लेकिन उससे कम नहीं होना चाहिए। उससे ज़्यादा हो सकता है लेकिन कम नहीं होना चाहिए, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। दूसरा, जब भी आप जिस भी एक्सचेंज को यूज़ करके, बाइनेंस या कोई भी एक्सचेंज यूज़ करके आप यहाँ पर फंड को ट्रांसफ़र करते हैं, विड्रॉ करते हैं, राइट, ओ को परचेज करने के रिगार्डिंग क्रिप्टो के थ्रू, तो वहाँ पर जो भी आपने नेटवर्क सेलेक्ट किया है तो उसका जो नेटवर्क फीस होता है वो भी आपको यहाँ पर ऐड करना है फ्रेंड्स। ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखने है। काफ़ी लोगों को नॉलेज है लेकिन काफ़ी लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं। तो अगर कोई क्रिप्टो के थ्रू ओ कार्ड को परचेज करना चाहता है तो परचेज करने से पहले कंप्लीट प्रोसेस के बारे में आपको पता होना चाहिए। सबसे पहली बात है कि आपको क्रिप्टो के बारे में कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि जो एक्सचेंज आप यूज कर रहे हैं उसके बारे में आपको कंप्लीट पता होना चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए। तीसरी बात यह है कि आप इकोसिस्टम में लॉगिन करके मार्केट प्लेस में जाकर जो मर्चेंट का पेज ओपन होता है यानी कि रॉकेट फ्यूल का, तो उसके बारे में उसका क्या प्रोसेस है उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा जो नेटवर्क को हम चूज़ करते हैं तो उसी नेटवर्क के थ्रू हमें एक्सचेंज में जाकर विड्रॉ करना होता है, राइट, ये भी आपको ध्यान रखना है। जितना फंड मर्चेंट को चाहिए, प्रोसेसिंग फीस ऐड करके जितना फंड मर्चेंट को चाहिए उतना हमें यहाँ पे ऐड करना है, ये भी ध्यान रखना। जितना नेटवर्क फीस, जो नेटवर्क फीस होता है वो भी हमें एक्स्ट्रा ऐड करना है, कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा हो जाए चलेगा लेकिन कम नहीं होना चाहिए, ये भी हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखकर ही आप क्रिप्टो के थ्रू पेमेंट करें, अदरवाइज अगर आप कोई मिस्टेक करेंगे फ्रेंड तो आपका फंड यहाँ पे लॉस भी हो सकता है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको नॉलेज लेनी है। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो प्लीज़ पेमेंट मत कीजिए फ्रेंड्स। अगेन रिपीट करता हूँ, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो प्लीज़ पेमेंट मत कीजिए, क्योंकि आपका यहाँ पे फंड लॉस हो सकता है। तो नॉलेज है तभी आप यहाँ पर पेमेंट कीजिए, वो भी कंप्लीट नॉलेज लेने के बाद, प्रोसेस के बारे में पता करने के बाद ही आप पेमेंट कीजिए ताकि आपका फंड लॉस ना हो। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके बारे में मुझे आपसे बात करनी थी। उम्मीद है कि ये सभी पॉइंट आपको आसानी से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।